अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? umeed krti hun बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जनाब आज हम रेसिपी लेकर आए हैं जी masala fish की। तो ये बहुत ही आसान, बहुत मज़ेदार और थोड़े से इंग्रेडिएंट्स के साथ बन जाएगी और ये मेरी अम्मी की रेसिपी है। तो टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले मैंने जी ये देखें फ़िश को बेसन लगा के रख लिया और उसको घंटे के बाद मैं धो लूँगी ताकि स्मेल ख़त्म हो जाए। इसके बाद ये मैंने ऑयल में डाल दिया है जी प्याज। ये तकरीबन मैंने आधा किलो प्याज लिया है, ठीक है। और इसको मैंने ना छोटा छोटा ये बारीक बारीक सा काट लिया और उसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अच्छा, यहाँ मैं आपको बता दूँ कि मैंने फ़िश जो है वो एक किलो ली है और अगर आपने फ़िश वैसे बेसन लगा के धोनी है तो भी ठीक है, अदरवाइज़ आप लेमन लगा के ना इसको धो सकते हैं ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। ये मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है, ठीक है, एक चम्मच। और अब इसको भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। अच्छा जी, ये अब हमारे अदरक लहसुन प्याज जो है वो सब फ्राई हो चुके हैं अच्छी तरह से। तो आधा किलो टमाटरों का जो है ना पेस्ट मैंने बना लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद इसमें डाल देंगे हम स्पाइसेस। बहुत ज़्यादा स्पाइसेस नहीं मैंने इसमें डालने, तो हल्दी डाल दी मैंने इसमें, ठीक है, नमक डाल दिया है और उसके बाद ये लाल मिर्च एक चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया। अपनी मर्ज़ी से आप जैसा मर्ज़ी डाल लें। तो ये मैंने फ़िश मसाला लिया है एक पैकेट, ठीक है, ये बस सिर्फ ये अब ऐड करना है, इसके अलावा और कुछ भी ऐड नहीं करना। ये पैकेट जो है ये सारा इसमें डाल देंगे हम, ठीक है। अच्छा, नमक मिर्च वगैरह अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी खाना है तो आप अपनी मर्ज़ी से भी डाल सकते हैं, ऐड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। और इसमें और बाकी कोई इंग्रेडिएंट्स मत डालिएगा क्योंकि इसके अंदर ना मसाले के अंदर सारी चीज़ें मौजूद हैं, तो हमें क्या ज़रूरत है अभी और ऊपर से डालने के लिए, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा बन जाएगा इसी से। ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो गया। तो इसके बाद फ़िश जो मैंने धो के रखी थी वो मैंने इस तरह से एक एक करके पीसेस जो है इसमें डाल दिए। और फ़िश डालने के बाद ना इसमें चमचा नहीं आपने बार बार हिलाना, ठीक है, ज़ोर ज़ोर से चमचा नहीं हिलाना, बस एक दफ़ा इसको थोड़ा सा इसको मिक्स कर दें। इसके अलावा बार बार चम्मच नहीं हिलाना और इसको ढक्कन भी नहीं देना इसके ऊपर, ठीक है। ये हरी मिर्चें थोड़ी सी मैंने साथ ही इसमें ऐड कर दी हैं, तो ढक्कन नहीं देना। और ये देखें इस तरह से ना देगचे को पकड़ के इस तरह आपने मूव करना है इसको, क्योंकि इसमें ना जब हम चम्मच हिलाते हैं ना बार बार तो ये टूट भी जाती है, ठीक है, ये फ़ौरन से गल जाती है, इसलिए हमने इसको ज़्यादा नहीं चम्मच हिलाना। और ये देखें जी पक चुकी है हमारी फ़िश और इसको तकरीबन मीडियम फ्लेम पे आपने पकाना है। अब इसको हम सर्व कर लेंगे। ये लें जी, मैंने इसको एक बर्तन में निकाल लिया और इसको मैंने गार्निश कर लिया जी हरे धनिए से। आप किसी भी चीज़ से इसको गार्निश कर लें, ठीक है, हरा धनिया, हरी मिर्च कुछ भी इसके ऊपर डाल दें। बहुत ही मज़ेदार फ़िश बनी है ये। और आप वैसे शोरबे वाली भी बना सकते हैं, लेकिन इस दफ़ा आपने ना ये वाली फ़िश ट्राई करनी है, ठीक है। मुझे पूरा यकीन है कि आपको बहुत ही ये मज़े की लगेगी। तो umeed krti hun कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो भाई अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।